लीजिए, आज मैं आप सभी के साथ झटपट से बनने वाली रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। गर्मियों में अगर खासकर किचन से छुटकारा पाना चाहते हैं तो मेरे इस आसान तरीके से दही की इस ऑथेंटिक सी रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार सी और आसान सी रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। अगर आप सभी को भी मेरी आज की रेसिपी और मेरी मेहनत थोड़ी सी भी पसंद आएगी फ्रेंड्स तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा। Welcome back to anshu ka pakwan। इसके लिए हमें एक ओनियन चाहिए होगा, प्याज। उसे मैंने पहले ही छील कर और वॉश कर लिया है, इसे हमें चॉप कर लेना है। एक प्याज का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ और प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे प्याज को कट कर ले रही हूँ। अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। इतने में हमें गैस पे एक पैन को रख लेना है गर्म होने। वन टेबल स्पून मैं यहाँ पे ऑयल डाल रही हूँ। ज़्यादा तेल का भी हमें यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो हाफ टी स्पून यहाँ पे ज़ीरा और हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम हमें यहाँ पे हींग का इस्तेमाल करना है। और गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। उसके बाद हमें यहाँ पे एक सूखी लाल मिर्च ऐड करनी है और चॉप किए हुए प्याज को हमें यहाँ पे इस तेल में डालना है और मीडियम फ्लेम पे इस प्याज को बिल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट और लाल होने तक, मतलब कि गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें भून लेना है। चलिए गैस तो हमारे लो ही है, फ्लेम लो है, तो चलिए इतने में दूसरा प्रोसेस कर लेते हैं। फटाफट वाली रेसिपी है, झटपट से बनाएंगे और किचन से फटाफट छुटकारा पाएंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा दही। तो दही बिल्कुल ताज़ा इस्तेमाल कीजिएगा, खट्टी दही का इस रेसिपी को बनाने के लिए बिल्कुल मत इस्तेमाल कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे एक कप दही का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे हमें अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। आप इस तरह से विस्कर की मदद से इसे फेंट लें या फिर ब्लेंडर की मदद से। बिल्कुल अच्छी तरह से इसे स्मूथ कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पानी वगैरह का इस्तेमाल नहीं की हूँ, आप चाहें तो थोड़ा सा कर सकते हैं। अब चलिए यहाँ पे प्याज को भी देख लेते हैं। तो देखिए प्याज भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और कलर भी प्याज का जो है ना अच्छी तरह से गोल्डन होने लग रहा है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा डाल लेना है हल्दी का powder, turmeric powder, half teaspoon coriander powder, धनिया का powder, one teaspoon ginger garlic paste मैं ऐड की हूँ। अदरक और लहसुन का पेस्ट हमें यहाँ पे ऐड करना है और प्याज के साथ इन सभी चीज़ों को हमें भून लेना है। उसी के साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। तीखा अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो ग्रीन चिली को बारीक बारीक चॉप करके भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब हमें इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा भून लेना है जब तक कि इसमें से ऑयल रिलीज़ ना होने लगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए इसे भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। दोस्तों मेरी रेसिपी को कहाँ कहाँ से देख रहे हैं और रेसिपी पसंद आ रही होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और रेसिपी पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक करने में फ्रेंड्स कंजूसी मत कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। चलिए अब मैं यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर दी हूँ। ये जैसे ही मसाले मतलब कि प्याज वगैरह भुन जाएंगे ना तो गैस को ऑफ़ कर देना है। थोड़ा सा इस मसाले को हमें ठंडा होने देना है। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा फिर हमें यहाँ पे ब्लेंड किए हुए कर्ड को डालना है। तो मैं यहाँ पे दही को डाल दे रही हूँ और एक हाथ से हमें इसे मिक्स भी करते रहना है। पर इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ये प्रोसेस गैस को ऑफ़ करने के बाद और थोड़ा सा मसाले को ठंडा होने के बाद ही कीजिएगा, नहीं तो दही डालते ही ये आपकी दही फट जाएगी और परफेक्ट dahi Tadka आपका बनकर नहीं तैयार होगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा ही पानी डाला है, उसी बाउल में मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है क्योंकि उसमें दही लगे हुए थे। अब हमें गैस को ऑन कर लेना है और फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पे हमें ये प्रोसेस बस एक मिनट के लिए करना है, उससे ज़्यादा नहीं, ज़्यादा दही को अब नहीं पकाना है। इसमें सबसे लास्ट में जाएगा स्वाद के अनुसार नमक। सबसे लास्ट में ही आप नमक का इस्तेमाल करें। जब भी आप दही की कोई भी चीज़ बनाएं, कढ़ी वगैरह भी ना, तो उसमें नमक सबसे लास्ट में इस्तेमाल करें। नमक डालने से पहले ये होता है ना कि दही की कोई भी चीज़ जो होती है वो पकते पकते खट्टी हो जाती है, इसीलिए मैंने सबसे लास्ट में नमक का इस्तेमाल किया है। चलिए अब गैस को ऑफ कर लेते हैं। ये dahi Tadka हमारा बन करके तैयार हो चुका है। तो है ना कितना आसान इसे बनाना। गर्मी में आप इसे ज़रूर बनाइएगा, किचन से फटाफट से छुटकारा पाइएगा और पूरी पराठे, रोटी, चावल जिस भी चीज़ के साथ आपको इसे खाना होगा ज़रूर खाइएगा। गज़ब की ये स्वादिष्ट लगती है ये खाने में और बनता भी बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों वीडियो को कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। रेसिपी पसंद आई होगी आप लोगों को तो इस रेसिपी को फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर आसान सी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले जाएगी। तब तक के लिए बाय बाय।